अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां की किताब से चैप्टर नंबर ट्वेल्व पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है guftagu. देखिए, guftagu का मतलब तो आप लोग जानते ही होंगे। guftagu यानी कि कन्वर्सेशन, बातचीत, जो कि दो लोगों के बीच होती है। सिर्फ दो ही लोगों के बीच बातचीत थोड़ा ना होती है guftagu, तीन चार या फिर हज़ारों लाखों लोगों के बीच, सभी लोगों के बीच हो सकती है guftagu, ठीक है, बातचीत। तो यहाँ पर इस चैप्टर में जो है ना guftagu हो रही है दो देश के लोगों के बीच, ठीक है। और वो कौन कौन से देश हैं? एक है हिंदुस्तान और एक है पाकिस्तान। देखिए, ये चैप्टर एक नज़्म यानी कि कविता है और इस चैप्टर के जो लेखक हैं alisardarjafri। इस चैप्टर, इस कविता के शायर कौन हैं, यानी कि लिखने वाले मुसन्निफ़ alisardarjafri। और alisardarjafri जो है ना, वो चाहते हैं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच जो दुश्मनी है, जो कशीदगी और जो मनमुटाहट है, वो guftagu यानी कि कन्वर्सेशन के ज़रिए ख़त्म की जाए, ठीक है। पता नहीं alisardarjafri को ऐसा क्यों लगता है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच जब शाम में मुलाकात होगी, यानी कि जब शाम को मुलाकात होगी और हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग एक जगह इकट्ठा होकर, ठीक है, शाम को मुलाकात करने के बाद एक दूसरे से guftagu यानी कि बातचीत करेंगे, तो इनको लगता है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच की ये जो दुश्मनी है, जो कशीदगी है, वो ख़त्म हो सकती है और फिर से हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच क्या हो सकती है, सॉरी, दोस्ती हो सकती है, ठीक है। तो ऐसा alisardarjafri को लगता है कि guftagu के ज़रिए हिंदुस्तान और पाकिस्तान की कशीदगी, दुश्मनी को ख़त्म किया जा सकता है और इसीलिए इन्होंने ये चैप्टर लिखा है जिसका टाइटल क्या है, guftagu यानी कि बातचीत। बातचीत के दौरान ये दो देशों के बीच की दुश्मनी ख़त्म करना चाहते हैं, ठीक है। तो वैसे पूरी कविता को, इस कविता के प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं आप लोग को उसका मतलब बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले alisardarjafri के बारे में जान लीजिए, क्योंकि आप लोग जानते हैं एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है और इसीलिए इनके बारे में जानना ज़रूरी है। तो alisardarjafri के बारे में बात कर लें तो इनकी पैदाइश हुई थी उत्तर प्रदेश के बलरामपुर में, मत भूलिएगा, उत्तर प्रदेश के बलरामपुर में। देखिए, मैं यहाँ पर डेट लिखना भूल गई हूँ। यहाँ पर उत्तर प्रदेश के बल जगह का नाम तो मैं बता दी हूँ कि उत्तर प्रदेश के बलरामपुर में इनकी पैदाइश हुई है, बट डेट मैं आप लोगों को बता दूँ कि उनतीस नवंबर, उनतीस नवंबर उन्नीस सौ तेरह ईस्वी को जो है ना alisardarjafri की पैदाइश हुई थी, उनतीस नवंबर उन्नीस सौ तेरह, याद रखिएगा। और कहाँ पर? तो उत्तर प्रदेश के बलरामपुर में, ठीक। आगे बात कर लें तो लखनऊ, दिल्ली और अलीगढ़ में तालीम मुकम्मल किए थे। ये जो है वो लखनऊ में भी, दिल्ली में भी और अलीगढ़, तीनों मतलब जगह के स्कूलों में जाकर, विद्यालय में जाकर इन्होंने पढ़ाई मुकम्मल की, यानी कि अपनी पढ़ाई पूरी की, ठीक है। आगे बात करिए तो तरक्की पसंद तहरीक में इनको शुमार किया जाता है, शामिल किया जाता है। अब आप लोगों को आप लोगों के मन में ये सवाल खटक रहा होगा कि तरक्की पसंद तहरीक क्या है। तो देखिए, जिस तरह आंदोलन होता है ना, उसी तरह का ये एक तरह से आंदोलन है जो कि 1936 ईस्वी में हुआ था शायद, ठीक है। तो तरक्की पसंद तहरीक यानी कि तरक्की पसंद आंदोलन जो कि 1936 ईस्वी में हुआ था, तो उस वक्त के आंद-, आंदोलन में जो है ना alisardarjafri को शामिल किया जाता है, ठीक है। और वो आंदोलन हुआ था गरीबों को अपना हक दिलाने के लिए, और उसके बाद से सब, ए, समाज में ऊंच नीच के जब जो भेदभाव है वो ख़त्म करने के लिए और सभी को समान हक दिलाने के लिए, ठीक है। तो ये तरक्की पसंद हुआ था उस वक्त, तरक्की पसंद आंदोलन 1936 ईस्वी में, तो इसीलिए alisardarjafri को इस आंदोलन में शामिल किया जाता है। और उसके बाद से alisardarjafri जो है ना, इस तरक्की पसंद तहरीक, इस आंदोलन से आप बोल सकते हैं मोटिवेट होकर, अभिप्रेरित होकर इन्होंने एक किताब भी लिखी थी तरक्की पसंद तहरीक के नाम से ही। वो किताब का क्या नाम था? तरक्की पसंद तहरीक, उसका टाइटल ही था। तो तरक्की पसंद तहरीक के नाम से उन्होंने एक किताब लिखी जो कि 1953 ईस्वी में शाये हुआ, यानी कि प्रकाशित हुआ। ये मत भूलिएगा, ठीक है। और शुरुआत अफसाना निगारी से की। alisardarjafri जो है ना, वो अफसाना निगारी यानी कि सबसे पहले कहानी लिखना शुरू किए थे, ठीक है। अफसाना निगारी से इन्होंने शुरुआत की और फिर इनको सबसे ज़्यादा शोहरत मिली नज़्म निगारी से। मतलब ये शेर व शायरी करते थे, नज़्म यानी कि कविता लिखते थे, तो इनसे मतलब जो है ना alisardarjafri को सबसे ज़्यादा शोहरत मिली और बहुत ज़्यादा फेमस हुए। अफसाना निगारी से तो थोड़ा कम हुए, बट नज़्म निगारी से इन्होंने बहुत ज़्यादा शोहरत हासिल की। तो देखिए, इनके कुछ अफसान, एक अफसानवी, एक अफसानवी मजमुआ का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, यानी कि एक कहानी का किताब का नाम दिया गया है जिसका नाम है मंजिल। ये क्या है? मंजिल कहानी का किताब है जो कि 1938 ईस्वी में प्रकाशित हुआ, यानी कि शाये हुआ, ठीक। कुछ शेरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी की किताब का भी नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, जैसे कि परवाज़, ये जो है शेर व शायरी का किताब है जो कि 1953 ईस्वी में शाये हुआ था, प्रकाशित हुआ था। एक है खून की लकीर जो कि उन्नीस सौ उनचास, नाइनटीन फोर्टी नाइन में जो है ना इसको प्रकाशित किया गया। पत्थर की दीवार 1953 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। एक ख्वाब और जो कि 1964 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। लहू पुकारता है ये 1978 ईस्वी में शाये हुआ यानी कि प्रकाशित हुआ, वगैरह वगैरह। इनकी ढेर सारे शेर व शायरी की किताबें हैं, ठीक है। क्योंकि ये शेर व शायरी की किताबें लिखने की वजह से, नज़्म यानी कि कविता लिखने की वजह से ही फेमस हुए थे, तो सबसे ज़्यादा इनकी शेर व शायरी की किताबें हैं, ठीक है। इन्होंने तवील तवील नज़में भी लिखी, ठीक है, यानी कि तवील नज़्म मतलब क्या, बहुत ही लंबा नज़्म, ठीक है, बहुत ही लंबा। तो इन्होंने कुछ तवील नज़में भी लिखी है, जैसे कि एशिया जाग उठा जो कि 1951 ईस्वी में प्रकाशित हुआ, और नई दुनिया को सलाम जो कि 1964 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। तो ये जो दोनों नज़्म है ये तवील नज़्म है, यानी कि बहुत बड़ा, बहुत लंबा नज़्म है, कविता है, ठीक है।
और आगे बात कर लें तनकीदी किताबें की। अब फिर से आप लोग मत पूछिएगा कि तनकीद किसे कहते हैं, क्योंकि मैं आप लोग को हज़ार बार बता चुकी हूँ, हज़ार मरतबा बता चुकी हूँ कि तनकीद किसे कहते हैं। तो अब आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि तनकीद का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो इनकी कुछ तनकीदी किताबों का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, जैसे कि लखनऊ की पाँच रातें जो कि उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में शाये हुआ, यानी कि प्रकाशित हुआ, और इकबाल शनासी, इकबाल शनासी और पैगम्बरान सुखन, ये जो है ना उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुआ दोनों, ठीक है। आगे बढ़िए, इनको alisardarjafri को अवार्ड भी मिले ढेर सारे, जैसे कि पद्मश्री अवार्ड जो कि उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में दिया गया इनको, और भारतीय गिन सॉरी भारतीय ज्ञानपीठ अवार्ड जो कि उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में जो है ना alisardarjafri को मिला था। तो इनको ढेर सारे अवार्ड भी मिले थे, लेकिन दो ही मेन अवार्ड का नाम मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, ठीक है। और लास्ट में इनकी इंतकाल की बात कर लें तो इनकी मौत हो गई थी यकुम अगस्त, यानी कि एक अगस्त दो हज़ार को, दो हज़ार ईस्वी को, ठीक। तो ये हो गया alisardarjafri के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए मैं आप लोगों को इस guftagu नाम के नज़्म यानी कि कविता के प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मतलब समझाती हूँ और मतलब बताती हूँ कि कैसे alisardarjafri जो है ना कितने खूबसूरत तरीके से इस कविता को लिखे हैं, ठीक है। तो देखिए, हाँ तो देखिए शुरुआत में तो यहाँ पर इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। देखिए एग्जाम में इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए ये जो guftagu नाम का नज़्म है alisardarjafri ने किसके नाम लिखा है, guftagu नाम का नज़्म किसके नाम लिखा गया है, तो हिंदू पाक की दोस्ती के नाम लिखा गया है, यानी कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान की दोस्ती के नाम। तो ऑप्शन में दिया रहेगा हिंदू व पाक की दोस्ती के नाम, तो वो टिक कर दीजिएगा। इस तरह का क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। तो देखिए शुरू में alisardarjafri लिखे हैं कि guftagu बंद ना हो, बात से बात चले, सुबह तक शाम मुलाकात चले, हम पे हंसती हुई ये तारों भरी रात चले। यहाँ पर देखिए alisardarjafri कह रहे हैं कि ये जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच जो शाम में मुलाकात हुई है, यानी कि शाम को एक दूसरे से मिले हैं, मुलाकात हुई है, तो ये मुलाकात जो है ये सुबह तक चलती रहनी चाहिए, guftagu बंद ना हो, यानी कि बातचीत जो है वो बंद नहीं होनी चाहिए। कुछ हिंदुस्तान के लोग बात करें, कुछ पाकिस्तान के लोग, फिर हिंदुस्तान के लोग, मतलब बात से बात चलती रहनी चाहिए। और ये बातें देखकर, ये सीन, ये नज़ारा देखकर जो है ना, ये जो रात है तारों भरी रात, वो भी मतलब मुस्कुराए और हंसे, मतलब हंसती हुई रात भी चले, ठीक है। मतलब ये जो तारों भरी रात है वो भी मुस्कुराए कि चलो जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग एक दूसरे के दुश्मन थे वो आज एक जगह बैठकर guftagu यानी कि बातचीत के ज़रिए इस इस दुश्मनी को ख़त्म करना चाहते हैं। तो इसीलिए जो तारों भरी रात है वो भी मुस्कुराए, वो भी हंसते हुए चले।
ठीक है। हम जो अल्फाज के हाथों में है संग दुश्नाम, तंज छलकाए तो छलकाया करे जहर के जाम, तीखी नज़रें हो तर्श अबरूए खमदार रहे, बन पड़े जैसे भी दिल सीनों में बेदार रहे, बेबसी हर्फ को जंजीर बपा कर ना सके, कोई कातिल हो मगर कत्ल नवा कर ना सके। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग हैं ये एक दूसरे को जो दुश्मनी की नज़रों से देखते हैं, तीखी नज़रों से देखते हैं और जो लफ्ज़ यूज़ करते हैं तो ऐसा लगता है कि लफ्ज़ के हाथों में जो है ना गाली का पत्थर है जो कि वो एक दूसरे पर फेंकते हैं, ठीक है। हिंदुस्तान के लोग जो है ना पाकिस्तान के लोगों को गाली देते हैं, पाकिस्तान के लोग हिंदुस्तान के लोगों को गाली देते हैं, मतलब इन दोनों देशों के जो लोग हैं, ठीक है, एक दूसरे को गालियाँ देते रहते हैं। उनके लफ्ज़ों में लगता है कि गाली का पत्थर है कि एक दूसरे पर फेंकते हैं, जो तीखी नज़रों से देखते हैं, ठीक है, ठीक है। उसके बाद से तंज छलकाते हैं, जहर के जाम उगलते हैं, ठीक है। तो ये जितनी भी दुश्मनी है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच, जो भी नफ़रत है, ये ख़त्म हो सकती है बस ये शाम में मुलाकात करे, एक दूसरे से मुलाकात करे और guftagu हो, बातचीत हो, और बस एक चीज़ दिल सीनों में मतलब ये बैठी रहनी चाहिए कि इसका कोई निष्कर्ष निकालना है, कोई कंक्लू-, कोई रास्ता, कोई कंक्लूज़न निकालना है, ठीक है, कोई ना कोई रास्ता निकालना है जिसकी वजह से हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच फिर से दोस्ती हो जाए, ठीक है। भले ही कितना भी नफ़रत क्यों ना हो इन दोनों देशों के बीच, कितना भी दुश्मनी क्यों ना हो, बट ये जब मुलाकात करे और जब बातचीत स्टार्ट हो, ठीक है, तब ये चीज़ दिल में मतलब बैठी रहनी चाहिए कि कोई ना कोई रास्ता निकाल ही देना है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच दोस्ती करवाने की, ठीक है। चाहे आ, कोई कति कातिल क्यों ना हो, यानी कि चाहे कोई भी कातिल क्यों ना हो, लेकिन उससे कोई किसी को हानि ना पहुँचे, कोई कत्ल नवा कर ना सके। सुबह तक ढल के कोई हर्फ वफा आएगा, इश्क आएगा बसद लफ्ज़ से पा आएगा, नज़रें झुक जाएंगी दिल धड़केंगे लब कांपेंगे, खामोशी बोसे लब बन के महक जाएंगी, सिर्फ गुंजों की चटकने की सदा आएंगी। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच जो शाम की मुलाकात चल रही है और मुलाकात होने के बाद जो guftagu लगातार होते ही जा रही है, यानी कि बातचीत होते ही जा रही है, तो ये बातचीत चलते चलते जो है ना सुबह हो जाएंगी और सुबह तक ढल के कोई ना कोई एक निष्कर्ष, कोई ना कोई एक कंक्लूज़न निकलेगा, कोई ना कोई एक रास्ता निकलेगा ज़रूर, जिससे फिर से हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच दोस्ती हो सकती हो। और जब कोई रास्ता निकल कर आएगा और हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच फिर से वापस दोस्ती हो जाएगी, तो सिर्फ इन दोनों देशों के बीच इश्क आएगा, ठीक है, बसद लफ्ज़ से पा आएगा। इन दोनों देशों के लोगों का जो नज़र है, नज़रें हैं वो झुक जाएंगी, दिल धड़केंगे, लब कांपेंगे, खामोशी बोसे लब बन के महक उठेंगी। यानी कि जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग हैं उनकी ज़ुबान पर खामोशी आ जाएंगी, ठीक है, क्योंकि भाई हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक हो गए हैं, दोस्ती हो गई उनके बीच, तो एक दूसरे मतलब चुप हो जाएंगे वो लोग। क्योंकि देखिए कोई भी इंसान अगर दूसरे इंसान से दुश्मनी रखता है और दुश्मनी चलता रहता है और कई कुछ दिन के बाद अगर वही इंसान उसका दोस्त बन गया तो अब वो सोचेगा कि मैं कैसे बात करूँ, पहले तो ये मेरा दुश्मन था, दुश्मनी के नज़रों से मैं देखता था, लेकिन अब ये मेरा दोस्त है, तो मैं कैसे बात करूँ, थोड़ा वो चुपचाप और थोड़ा घबरा जाता है। इन द सेम वे यहाँ पर भी वही कंडीशन दिखाया गया है कि जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग हैं, जब दुश्मनी के बाद जब दोस्ती होगी, दोस्ती हो जाएगी, तो दोस्ती होने के बाद मतलब उनका जो ज़ुबान है वो खामोश हो जाएगा। वो सोचेंगे कि कैसे जो है ना हम एक दूसरे से बातें करें, सिर्फ गुंचों की चटकने की सदा आएंगी, यानी कि सिर्फ गुंचों के चटकने की आवाज़ें आएंगी, ठीक है। और फिर हर्फ़ व नवा की ना ज़रूरत होगी, चश्मे और अब्रुओं की इशारों में मोहब्बत होगी, नफ़रत उठ जाएगी, मेहमान मुरव्वत होगी। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच दोस्ती हो जाएगी ना, तो फिर किसी को समझाने बुझाने की ज़रूरत नहीं होगी, किसी को समझने और समझाने की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। चश्मे अब्रुओं के इशारे में सिर्फ मोहब्बत होगी और हिंदुस्तान और पाकिस्तान के इशारों में सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत होगी। जो तीखी नज़रों से देखा करते थे अब वही मोहब्बत की नज़रों से देखेंगे। सारा दुश्मनी ख़त्म हो जाएगी, नफ़रत उठ जाएगी और सिर्फ मेहमान मुरव्वत होगी, यानी कि एक दूसरे के जो है ना ये मेहमान नवाजी करेंगे हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग, ठीक है। हाथ में हाथ लिए, सारा जहां साथ लिए, तोहफ़े दर्द लिए, प्यार की सौगात लिए, रह गुज़ारों से अदावत के गुज़र जाएंगे, खूह की दरियाओं से हम पार उतर जाएंगे। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हाथ में हाथ लिए और सारा जहां साथ लिए, दर्द का तोहफ़ा लिए और प्यार की सौगात लिए, ये जो मनमुटाहट और कशीदगी का जो रेगिस्तान है उसको उसको मतलब उससे गुज़र जाएंगे। और ये जो खून की दरिया है जो कि एक दूसरे के ऊपर बहाया करते थे हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग, ठीक है, ये खून की दरिया को हम पार कर जाएंगे, इस खून की दरिया से हम पार उतर जाएंगे, ठीक है। guftagu बंद ना हो, बात से बात चले, सुबह तक शाम में मुलाकात चले, हम पे हंसती हुई ये तारों भरी रात चले। ये जो शुरू का बंद है फिर से लास्ट में लगा दिया गया है कि guftagu बंद नहीं होनी चाहिए, ये बातचीत हमेशा चलती ही रहनी चाहिए जब तक कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोगों के बीच जो है ना दुश्मनी ख़त्म ना हो जाए, ठीक है। ये जो शाम में मुलाकात है ये सुबह तक चलती रहनी चाहिए और उसी तरह ये जो तारों भरी रात है वो हंसती हुई चलती रहनी चाहिए, ठीक है। तो ये था आप लोगों का पूरा चैप्टर। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये चैप्टर जो है थर्टीन, इसका जो अगला चैप्टर उसका नाम है मेरा सफ़र, जो कि उस चैप्टर को भी alisardarjafri ने ही लिखा है। तो हम लोग चैप्टर नंबर थर्टीन को अब नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। फ़िलहाल यहाँ तक हो गया आप लोग का चैप्टर नंबर ट्वेल्व कंप्लीट, ठीक। तो मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब कर लेने के बाद आप लोग को बेल आइकन यानी कि घंटी दिखाई देगी, तो घंटी यानी कि बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। और घंटी को दबाने के बाद ऑल का ऑप्शन आएगा, ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।